किसान मित्रों नमस्कार। आज हम दिखाने जा रहे हैं वेस्ट डिकम्पोजर सिंचाई के साथ प्रति एकड़ पाँच हज़ार लीटर एक सीजन में देने के बाद इस खेत में जो आप ये काली सूखी हुई मशरूम देख पा रहे हैं, ये कमाल कर दिखाया है वेस्ट डिकम्पोजर ने। इससे ये सिद्ध हो रहा है कि इस मिट्टी में, इस भूमि में जिसमें फसल के बीच में ये जो फंगस रूपी मशरूम उगाई है, इस खेत में प्रति एकड़ पाँच हज़ार लीटर वेस्ट डिकम्पोजर पाँच सिंचाई में दिया गया और ये वेस्ट डिकम्पोजर का अधिक उपयोग करने, पत्थरों का घोल, पाँच पत्ती काढ़ा, माइक्रो न्यूट्रिएंट और सभी जानवरों की डग से बनाए गए न्यूट्रिएंटों को, पोषक तत्वों को उपयोग करने के बाद ये परिणाम आप देख पा रहे हैं हमारे खेत में। मशरूम जो आई है पूरे खेत में ऐसी बहुत शानदार मशरूम है। यहाँ और भी काफ़ी पौधे हैं। ये पौधा एक और मशरूम का उगाया है, आप देखें आराम से। ये जो है ये भी सूख गया है मशरूम और यहाँ बहुत ज़्यादा मात्रा में मशरूम आए हैं। ये बहुत ऐसे मशरूम यानी कि इससे सिद्ध हो गया कि ज़मीन में जैविक जीवाश्म बढ़ गया है। अब अगर इस खेत में अगली फसल में अगर वेस्ट डिकम्पोजर का उपयोग भी ना करें तो भी ज़मीन में वो क्षमता आ गई है कि बिना किसी जैविक उत्पादों के या बिना किसी रसायनों के एक साल फसल आसानी से हो सकती है। आप देखें एकदम अच्छी स्थिति हमारे सौंफ के खेत में जो आई है। हम आपको फिर से बता दें, कई सालों से रसायन मुक्त खेती कर रहे हैं और जब से वेस्ट डिकम्पोजर का उपयोग करने लगे हैं बहुत ही बेहतर परिणाम आने लगे, उत्पादन बढ़ने लग गया और खर्चा भी कम होने लग गया। ये इस तरह की मशरूम हमारे खेत में अब स्वतः ही उगनी चालू हो गई है। मौसम और बेमौसम ये एक अच्छा संकेत है कि अब वो दिन दूर नहीं कि किसानों का और भी खर्चा कम होगा। आप देखें बहुत सुंदर सी सूखी हुई मशरूम जो कि ओस्टर मशरूम का एक रूप है। आपसे मेरा सभी ने ये निवेदन कि आप प्रति एकड़ एक हज़ार लीटर वेस्ट डिकम्पोजर हर सिंचाई के साथ, उसके साथ जो भी उत्पाद आप बनाना जानते हैं या बना सकते हैं वो अधिक से अधिक उपयोग करें और अपने खेत में एक ऐसा खेत बनाएं कि बिना किसी उत्पाद के दिए बगैर ही एक अच्छा उत्पादन आप ले सकते हैं। अब इसके अंदर, इस मिट्टी के अंदर सभी तरह के पोषक तत्व, सभी तरह के आवश्यक फसल तत्व उपलब्ध हो चुके हैं। धन्यवाद।